लेकिन जो स्मार्ट इन्वेस्टर होता है उसको वो हमेशा विक्स के इस जोन को हमेशा एक इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी समझता है। जैसे बीस विक्स बीस बाईस तेईस चौबीस पच्चीस चला जाता है, वहाँ पर कोई स्पाइक आया था तो दस बीस रुपये का प्रीमियम इमीडिएटली बीस तीस चालीस पचास रुपये का एक स्पाइक आपको ईजिली यहाँ पर दे सकता है। जय हिंद दोस्तों, कैसे हो आप लोग? I hope आप काफ़ी अच्छे होंगे। दोस्तों अगर आप लोग मार्केट में ट्रेड करते हो, ऑप्शन बायर हो, खासकर ऑप्शन में स्कैल्पिंग करते हो, Buying करते हो, Selling करते हो, कुछ भी करते हो, लेकिन आपको अभी तक पता नहीं था या आपको पता नहीं है कि किस तरीके से या कब हमें मार्केट में Buying करनी चाहिए, कब हमें मार्केट में Selling करनी चाहिए, कब हमें मार्केट में स्कैल्पिंग करनी चाहिए, तो आज का वीडियो आप लोगों के लिए, क्योंकि आज की वीडियो के बाद आपको क्लियर हो जाएगा कि किस तरीके से आप मार्केट में और किस टाइम पे आपको मार्केट में Selling करना है, Buying करना है, चाहे स्कैल्पिंग करना है, ये सारे के सारे टॉपिक्स, ये सारे के सारे डाउट्स आज के वीडियो में आपके क्लियर हो जाएंगे। क्योंकि आज के वीडियो में आपके साथ एक ऐसा इंडेक्स डिस्कस करने वाला हूं जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एक ऑप्शन बायर के लिए या एक इंटरडे ट्रेडर के, चाहे चाहे वो इंटरडे ट्रेडर हो या ऑप्शन ट्रेडर हो, खासकर जो ऑप्शन में ट्रेडिंग करते हैं उनके लिए तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि उस इंडेक्स के बेसिस पे जो भी एक प्रोफेशनल ट्रेडर है चाहे नॉर्मल ट्रेडर है, वो मार्केट में उसको किस तरीके से ट्रेड करना है वो आइडेंटिफाई करता है। वो इंडेक्स इतना इंपॉर्टेंट है जिसके बेसिस पर वो पूरे मार्केट को अंडरस्टैंड करता है, रीड करता है और अपनी स्ट्रेटजीज बनाता है। तो बेसिकली आज जो हम टॉपिक है, जिसके आज का जो इंडेक्स है, जो टॉपिक है हम जो बात करने वाले हैं वो है India VIX. ये इंडेक्स 2003 में एनएसई ने लॉन्च किया था। बेसिकली India VIX का जो इस्तेमाल होता है, India VIX का जो इंडेक्स है, पहले मैं आपको दिखा देता हूँ कि किस तरीके से दिखता है। अगर यहाँ पर आप देखोगे तो मैं India VIX टाइप करता हूँ, सभी लोग देखते हैं तो इस तरीके से दिखता है, जिसकी जो कि नॉर्मली नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह की रेंज में ऑन एन एवरेज आपको देखने को मिलता है। और जैसी मार्केट में पैनिक, डर का सिनेरियो बन जाता है या कोई भी ऐसी अनप्रेडिक्टेबल चीज़ें होने लग जाती है जहाँ पर इन्वेस्टर और ट्रेडर डरने लग जाता है, तो ये India VIX आपका पंद्रह, सोलह, अट्ठारह, बीस, बाईस, तेईस और कोरोना के टाइम में तो तिरासी तक चला गया था। ठीक है, तो ये इस तरीके का इंडेक्स दिखता है आपको। इसमें कुछ इस तरीके के फ्लक्चुएशन दिखेंगे। अगर मैं इसका टाइम चेंज करूंगा तो आपको इसके अंदर कुछ इस तरीके की रेंज में दिखेगा, जिसमें आप इसमें आप कोई ट्रेड वगैरह नहीं कर सकते, लेकिन आपको इस तरीके का कुछ रेंज दिखेगा। लेकिन ये रेंज, ये इसका एक एक पॉइंट का ऊपर नीचे होना मार्केट में बहुत बड़ी मूवमेंट करवा सकता है। तो आज हम इसी को समझने वाले हैं कि किस तरीके से अपने को India VIX का यूज़ करना है अपनी ट्रेडिंग के अंदर। बेसिकली 2003 में इंट्रोड्यूस हुआ और India VIX का यूज़ क्या होता है वो मैं आपको बता देता हूँ। जो विक्स है, जब आपका मार्केट में अनसर्टेनिटी रहती है, मार्केट में पैनिक रहता है, मार्केट में डर का माहौल रहता है, या किसी भी टाइप की वॉर सिचुएशंस रहती है अलग अलग जगहों में, या कोई भी आ, मतलब अनप्रेडिक्टेबल चीज़ें हो जाती है, कोई भी बड़ा ऐसा इवेंट हो जाता है जिसमें मार्केट के जो गिरने के खतरे बढ़ जाते हैं, या मार्केट में इन्वेस्टर या ट्रेडर को अपने पैसे को मार्केट में रखने में डर लगता है। मीन्स वो अपने पैसे पैसे को मार्केट में रखना नहीं चाहता है, उसको अपना पैसे को निकालना होता है और सब निकाल चाहते हैं कि मैं अपना पैसा मार्केट से निकाल लूँ ताकि मेरा पैसा डूब ना जाए। जब भी उसको फियर आता है किसी भी इन्वेस्टर को, तो विक्स वहाँ पर क्या करने लग जाता है, बढ़ने लग जाता है, मीन्स विक्स वहाँ पे इंक्रीज हो जाता है। ठीक है, और वहीं जब मार्केट में स्टेबिलिटी रहती है, मार्केट शांत रहता है, पूरा ग्लोबल मार्केट पॉजिटिव रहता है, हमारा आ, सारे जो इंटरेस्ट रेट कट डाउन होते रहते हैं और अपनी हम पूरे के पूरे इंडियन मार्केट या पूरे के पूरे गवर्नमेंट के अंदर स्टेबिलिटी रहती है, किसी भी टाइप की नेगेटिव न्यूज़ नहीं आती, सारे रिजल्ट्स पॉजिटिव आते हैं, मार्केट एक अच्छे खासे स्टेबल जोन में होता है, हर किसी को मार्केट में इन्वेस्टमेंट की अपॉर्चुनिटी दिखती है, तब मार्केट में जो India VIX है, विक्स जो रहता है वो दस ग्यारह दस ग्यारह नौ दस ग्यारह के बीच में रहता है। It means ये जो रेंज है ये आपको दर्शाता है, ये आपको बताता है कि India VIX की इस रेंज से आपको पता चलता है कि अभी का मार्केट स्टेबल है, शांत है और अभी के मार्केट में हमें इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए, इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी हमें मिल सकती है। वहीं जैसी ये रेंज आपकी शिफ्ट हो जाती है फ्रॉम पंद्रह सोलह अट्ठारह बीस बाईस पच्चीस के बीच में चली जाती है, तो इस टाइम पर हमें एक चीज़ देखने को मिलती है कि मार्केट में अनस्टेबिलिटी है, मार्केट में अभी पैसा डालना या पैसे को मार्केट में पैसा लगा के होल्ड करना हमारे लिए कहीं ना कहीं दिक्कत दे सकता है। तो वहाँ पर लोग Selling करते हैं, वहाँ पर लोग अपने पोर्टफोलियोज को खाली करते हैं और सही टाइम आने पर वापस से Buying की प्लानिंग करते हैं, ठीक है। लेकिन हम लोग हैं ट्रेडर, हम एक ऑप्शन बायर हैं, अपने को ऑप्शन Buying से पैसा बनाना है, अपने को ऑप्शन Buying से ट्रेड, ऑप्शन Buying में ऑप्शन Buying करनी है, ट्रेड करना है। तो हमारे लिए इस विक्स का क्या यूज़ है, ये तो मैंने अभी आपको एक इन्वेस्टर जो पैसा मार्केट में होल्ड करता है क्या ये विक्स हमको बताता है या उसको उसको क्या समझ में आता है वो अब मैंने आपको बता दिया। लेकिन यहाँ पर जब आप ऑप्शन में ट्रेड करते हैं तो यहाँ पर प्रीमियम्स का बहुत बड़ा खेल होता है। प्रीमियम्स के अंदर बहुत बड़े बड़े मूवमेंट्स देखने को मिलते हैं क्योंकि आप एक ऑप्शन बायर हो और अगर आप ऑप्शन बायर हो तो आप सिर्फ और सिर्फ Buying करते हो किसमें, प्रीमियम्स के अंदर। इंडेक्स के किसी भी इंडेक्स को आप ट्रेड कर रहे हो तो आपको उसको डेरिवेटिव्स को ट्रेड करना होता है, लेकिन उस डेरिवेटिव्स में कब आपको जो उसका प्रीमियम है पचास साठ रुपए का मिलेगा एट द मनी, कब आपको वही एट द मनी सौ रुपये का मिलने लग जाएगा, कब आपको वही एट द मनी दस बीस रुपये का मिलने लग जाएगा। तो इस चीज़ को आइडेंटिफाई करने के लिए हमको India VIX देखना होता है। बात यहाँ पे ऑप्शन बायर की आ गई है, तो ऑप्शन बायर को समझाने के लिए, ऑप्शन ट्रेडर्स को समझाने के लिए मैं डायरेक्ट आपको चार्ट पर लेके चलता हूँ। अगर आप प्रीवियस दो दिनों के अंदर का विक्स को देखेंगे तो अभी जो यहाँ पर चार्ट चल रहा है ऑलमोस्ट अभी जो सोलह तारीख का है, पंद्रह सोलह का, तो यहाँ पर आप देखो जो विक्स है, विक्स का जो फर्स्ट कैंडल बनी है वो दस परसेंट का जंप दिखा है। मीन्स विक्स में ऑलमोस्ट एक पॉइंट या दो डेढ़ एक पॉइंट के आसपास का बढ़त देखने को मिली है और दस परसेंट का जंप दिखा है। अब इसका इंपैक्ट क्या हुआ, जब विक्स अपना बढ़ा तो अपन ने यहाँ पर निफ्टी का चार्ट देखा और निफ्टी में अपने को क्या देखने को मिला, बहुत बड़ा एक गैप डाउन देखने को मिला। मार्केट के गिरने का जो रीज़न था वो ये है कि ईरान और इसराइल में अभी वॉर सिचुएशन बढ़ी हुई है, जो कमोडिटीज़ हैं उसके रेट बढ़ने लग गए, जो अपना सप्लाई चेन है उसमें, ग्लोबल सप्लाई चेन है उसमें कहीं ना कहीं इफेक्ट देखने को मिल रहा है, तो इससे रिसेशन का खतरा है या महंगाई बढ़ने का खतरा है। तो इसकी वजह से एक पैनिक सिचुएशन बनी, हल्का सा एक नेगेटिविटी है मार्केट में, जिसकी वजह से मार्केट अपना एक गैप डाउन देता है। गैप डाउन देता है तो अपना विक्स क्या होता है, दस परसेंट चढ़ जाता है। जैसे मैंने आपको बताया कि मार्केट में नेगेटिविटी आएगी, पैनिक आएगा तो विक्स बढ़ने लग जाएगा और मार्केट में बड़े बड़े मूव्स देखने को मिल जाएंगे। अब बड़े मूव्स कैसे दिखे, विक्स बढ़ा तो अपना क्या है, निफ्टी काफ़ी अच्छा फॉल दिखा दिया, काफ़ी बड़ा गैप डाउन। लेकिन हम एक ऑप्शन ट्रेडर हैं तो उसका आप ऑप्शन का चार्ट देखो, बाईस हज़ार एक सौ की पुट ऑप्शन का चार्ट देखो, कितना बड़ा मूवमेंट आया है इसके अंदर। ये ऑलमोस्ट यहाँ पे बारह तेरह रुपये के आसपास था और तेरह रुपये से अगले दिन खुलते ही ये सीधे चालीस पचास रुपये के आसपास का हाई मारता है, तेरह से पचास चला जाता है। इतना बड़ा मोमेंटम, इतनी बड़ी वॉलेटिलिटी या इतना बड़ा मूव। और सिंगल कैंडल का अगर आप मूव देखोगे तो इसने ऑलमोस्ट बीस से लेकर फर्स्ट एक कैंडल ने बीस से पचास का एक मूव दिखाया है। तो यही होता है जब VIX आपका बढ़ता है तो प्रीमियम्स के अंदर काफ़ी बड़े बड़े मोमेंटम, प्रीमियम्स के अंदर काफ़ी ज़्यादा वॉलेटिलिटी अपने को देखने को मिलती है। फिर आप देखोगे जैसे ही अपना VIX कूल डाउन होता है, जैसे ही अपना यहाँ से VIX का कूल डाउन होना स्टार्ट हुआ, VIX नीचे आ गया, यहाँ से ऑलमोस्ट फाइव परसेंट के आसपास VIX डाउन आया, तो अपना जो क्या हो गया, अगर आप देखोगे जो अपना प्रीमियम है वो वापस से क्या करने लग गया, प्रीमियम डाउन आने लग गया, प्रीमियम ऑलमोस्ट मेल्ट हो गया। जो पचास का प्रीमियम था वापस से बीस आ गया, क्योंकि VIX कूल डाउन होने लग गया। VIX का कूल डाउन होना मीन्स मार्केट में वापस से स्टेबिलिटी आ रही है, मार्केट में वापस से लोगों का ट्रस्ट बना हुआ है, स्टेबिलिटी आ रही है, तो क्या होगा, प्रीमियम वापस से मेल्ट होने लगे। अब यहाँ पे सेलर का जोन है कि सेलर, किसी सेलर ने यहाँ पे पचास रुपये के आसपास कोई भी प्रीमियम को शॉर्ट किया होगा तो उसको ऑलमोस्ट यहाँ से तीस पॉइंट मिल गया होगा, क्योंकि पचास से प्रीमियम बीस आ गया, ऑलमोस्ट फिफ्टी सिक्सटी परसेंट का उसने प्रॉफिट यहाँ पर बुक कर लिया होगा। और वहीं देखो जैसे ही VIX कूल डाउन हुआ तो अपना क्या हो गया, जो एक प्राइस था इसने सपोर्ट लेके एक रिवर्सल शो किया। तो VIX का कहीं ना कहीं निफ्टी से या मतलब इंडियन मार्केट से एक कोरिलेशन होता है, जैसे ही VIX बढ़ता है वैसे ही प्राइस निफ्टी के अंदर एक बड़ा अपने को नेगेटिविटी देखने को मिलती है, बेरिश मोमेंटम देखने को मिलता है, बड़े डाउन साइड मूव देखने को मिलते हैं, वहीं प्रीमियम्स के अंदर बड़े स्पाइक देखने को मिलते हैं। जैसे ही VIX कूल डाउन होता है अपना मार्केट रिवर्स दिखाने लगता है, मार्केट में वापस से पॉजिटिविटी आने लग जाती है और प्रीमियम्स वापस से मेल्ट होना स्टार्ट हो जाते हैं। तो अभी मैंने आपको जो समझाया वो था कि VIX का क्या कोरिलेशन होता है अपने मार्केट से और किस तरीके से VIX के अगेंस्ट में मार्केट किस तरीके से रिएक्ट करता है। अब मैं आपको बताता हूँ कि किस रेंज में, जब VIX का कौन सी रेंज ऐसी होनी चाहिए जब आपको ऑप्शन Buying करनी है, जब आपको ऑप्शन Selling करनी है, जब आप स्कैल्पिंग कर सकते हो। तो तीन रेंज में मैंने इसको बांटा हुआ है। पहला रेंज है, अगर आप ऑन एन एवरेज अगर रेंज देखोगे इसको आप, ये जो चीज़ है ये एक्सेप्शनल है, मीन्स क्या कि ऐसा मूवमेंट आपको बहुत रेयर देखने को मिलेगा कि VIX जो आपका कितना चला गया एटी थ्री एटी फोर, ये तो क्रैश वाले सिचुएशन में ही आता है और क्रैश मार्केट में हर बार नहीं आता, हर साल नहीं आता, तो पाँच दस साल में एक बार आता है, तो इसको हम इग्नोर करेंगे। अपन ये देखेंगे कि अपने को रोज़ ट्रेड करना तो हमको एक, एक एवरेज रेंज निकालनी पड़ेगी। तो मैं यहाँ पर आपको VIX के तीन रेंज दिखाता हूँ। पहले अपनी जो रेंज होती है वो होती है नौ से लेकर बारह की, नाइन टू ट्वेल्व एक रेंज है, ओके। फिर उसके बाद मैं सेकंड रेंज की जो बात करूँगा वो आ जाएगी आपका, इसको कह सकते हो आप फोर्टीन से लेकर ट्वेंटी की अप्रॉक्स की एक रेंज है, यहाँ पर आपको काफ़ी वॉलेटिलिटी देखने को मिलती है। फिर उसके बाद थर्ड रेंज, थर्ड रेंज की बात करेंगे तो ट्वेंटी से लेकर ट्वेंटी फाइव की एक अपनी थर्ड रेंज है, ठीक है। तो तीन रेंज मैं यहाँ पे इस VIX को बांट रहा हूँ जिससे आपको और ईजी हो जाएगा समझने में कि इस किस रेंज में हमें कैसे काम करना है। ओके गाइज, यहाँ पर तीन रेंज आपके लिए डिफाइन कर दी है। अब इस समझते हैं कि इन तीन रेंज, रेंज में आपको किस तरीके से स्टॉक मार्केट में काम करना है। तो सबसे पहली रेंज हम जो डिस्कस करेंगे वो है कि नौ से बारह की जो रेंज है अपनी इसमें, उस पर अपने को किस तरीके से काम करना है। विक्स की रेंज जब नौ से बारह होगी मार्केट में स्टेबल रहेगा, मीन्स मार्केट बहुत स्टेबल रहेगा, मार्केट में स्टेबिलिटी रहती है, ज़्यादा आपको बड़े मूवमेंट्स देखने को नहीं मिलते, मार्केट बहुत ज़्यादा बुलिश रहता है। और खासकर मैं जब मैं ट्रेड करता हूँ तो मेरे को बुलिश मार्केट में थोड़ा सा दिक्कत होती है प्रॉफिट बनाने में, क्योंकि बहुत स्लो एंड स्टेडी मार्केट ऊपर जाता है, स्लो एंड स्टेडी प्रीमियम से भी ऊपर जाते हैं, ठीक है। और अगर हम अगर हम कैंडल स्टिक्स का स्टॉप लॉस लगा के ट्रेड करते हैं तो हल्का सा स्पाइक छोटे मोटे स्टॉप लॉस लेके चले जाता है, तो स्टॉप लॉस से छोटे छोटे जाते हैं, लेकिन एक स्टेबल तरीके से मार्केट ऊपर जाता है, तो काफ़ी ज़्यादा स्टेबिलिटी रहती है। और वेरी लो प्रीमियम्स जो है काफ़ी ज़्यादा लो रहते हैं, प्रीमियम्स लो रहते हैं, it means इसके लिए इसमें किसके किसके लिए दिक्कत है, सेलर के लिए। क्योंकि सेलर अगर एक सपोज करो मैं एक ऑप्शन सेलर हूँ, मेरे को सौ रुपये का प्रीमियम शॉर्ट करना है, सौ रुपये का अगर मेरे को प्रीमियम शॉर्ट करना है तो वहाँ पर मेरे पास जो पैसा मुझे मिलेगा सौ पॉइंट मिलेंगे। वहीं मैं दस रुपये या बीस रुपये का प्रीमियम शॉर्ट करने की प्लानिंग करूँगा तो दस बीस रुपये कमाने के लिए वहाँ पर दस बीस रुपये कमाने के लिए पैसा तो लगा रहा हूँ, लेकिन अगर गलती से कोई स्पाइक ऊपर नीचे को आ जाता है ऐसे स्टेबल मार्केट में, कभी कुछ भी अनस्टेबल न्यूज़ आ जाते हैं, कुछ भी ऐसा पैनिक सिनेरियो या कुछ भी ऐसा इवेंट है या कुछ भी ऐसी न्यूज़ आ जाती है जो मार्केट में ऊपर नीचे का फ्लक्चुएशन दे देती है, तो जो सेलर है जो दस बीस रुपये कमाने के लिए गया है वो सौ रुपये का ऐसा वहाँ पर दे सकता है। मीन्स दस रुपये कमाने के चक्कर में सौ पचास चालीस रुपये का लॉस भी उसको बियर करना पड़ सकता है। तो सेलर के लिए काफ़ी ज़्यादा दिक्कत भरा यहाँ पर मार्केट हो जाता है। जब दिक्कत सेलर के लिए यहाँ पर दिक्कत है, it means यहाँ पर फायदा किसके लिए होने वाला है, बायर्स के लिए। बायर्स के लिए कैसा फायदा होता है, गुड फॉर स्कैल्पिंग। मीन्स आपको छोटे मोटे स्कैल्पिंग करनी है कि दो पाँच दस पंद्रह बीस परसेंट की स्कैल्प करनी है, तो आप जब विक्स नौ से बारह की रेंज में हो तब आप यहाँ पे स्कैल्पिंग कर सकते हो। और बहुत स्टेबल स्कैल्पिंग भी होती है, बहुत छोटे छोटे स्टॉप लॉसेस लगाने की आपको जगह भी मिल जाती है। और सपोज करो कि आपका दस रुपये का बीस रुपये का कोई प्रीमियम है, आपने स्कैल्पिंग के लिए प्लान किया है, वहाँ पर कोई स्पाइक आया था तो दस बीस रुपये का प्रीमियम इमीडिएटली बीस तीस चालीस पचास रुपये का एक स्पाइक आपको ईजिली यहाँ पर दे सकता है। तो बेस्ट रेंज होती है स्कैल्पिंग के लिए नौ से बारह की। और उसके बाद बात करते हैं, अगर आप स्कैल्पिंग के बजाय ऑप्शंस में ट्रेड भी करते हो तो मार्केट स्लो एंड स्टेडी ऊपर जाता है इस रेंज के टाइम पे, तो आप यहाँ पे इन द मनी या एट द मनी में ट्रेड को एक स्विंग का स्टॉप लॉस लगा के होल्ड कर सकते हो। तो यहाँ पे इसलिए मैं होल्ड कर रहा हूँ क्योंकि जब यहाँ पे सेलर के लिए थोड़ा सा रिस्की सिचुएशन बन जाता है, तो जहाँ पे सेलर डरता है या सेलर के लिए प्रॉब्लम हो जाती है, वहाँ पर बायर के लिए पैसा बनाने की अपॉर्चुनिटी होती है। तो जब भी आप ऑप्शंस के अंदर ट्रेड कर रहे हो तो आपको अगर विक्स की रेंज नौ से बारह के बीच में दिखती है तो वहाँ पे आप इन द मनी में अगर नौ से बारह के बीच में रेंज दिख रही है, नौ आठ दस ग्यारह के बीच में रेंज दिख रही है, तो मीन्स वहाँ पर मार्केट में स्टेबिलिटी रहती है और बुलिश मोमेंटम्स आपको ज़्यादा देखने को मिलते हैं, बुलिश मोमेंटम ज़्यादा देखने को मिलते हैं। तो आप उसी किसी एक डायरेक्शन में अगर आप ट्रेड बना रहे हो तो आप वहाँ पे इन द मनी या एट द मनी का ट्रेड होल्ड करके रख सकते हो, आपको काफ़ी अच्छा मोमेंटम देखने को मिल जाएगा। या आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा, ऐसा नहीं होगा कि आपको क्विक मोमेंटम मिल जाए, क्विक क्विकेस्ट स्कैल्प करके चले जाओ, क्विक मोमेंटम में आपने ट्रेड लिया तीस चालीस रुपये पर और एकदम से अस्सी नब्बे हो गया, ऐसा नहीं होगा। स्लो एंड स्टडी जाएगा, आपको थोड़ा सा पेशेंस आपका टेस्ट करेगा, लेकिन जहाँ पे आप पेशेंस देते हो, जहाँ पर आप वेट करते हो, वहीं पे आपका असली पैसा बनता है, ठीक है। अब इसके बाद जो हम नेक्स्ट रेंज की बात करेंगे वो है यहाँ पे चौदह से बीस के बीच में। चौदह से बीस का जो एक VIX का रेंज होता है, यहाँ पर सबसे ज़्यादा वॉलेटिलिटी होती है और मेरा जो स्कैल्पिंग होती है यहीं पे सबसे ज़्यादा होती है। मीन्स यहीं पे ही मेरे को काफ़ी बड़े बड़े मूव्स मिलते हैं, इसलिए मिलते हैं क्योंकि मैं स्कैल्पर मेरे को क्विक मूव्स चाहिए। मैंने ट्रेड में पैसा डाला और विद इन मिनट्स या विद इन सेकेंड्स ट्रेड मेरे को 10 20 30 परसेंट का ऊपर नीचे का फ्लक्चुएशन दिखा दे, एक स्कैल्पर को वही फ्लक्चुएशन चाहिए होता है। और इस ऐसे टाइम पे वॉलेटिलिटी काफ़ी ज़्यादा रहती है। वॉलेटिलिटी का मतलब क्या होता है, प्राइस ऊपर जा रहा है, नीचे जा रहा है, ऊपर जा रहा है, नीचे जा रहा है, ऊपर जा रहा है, नीचे जा रहा है। इसका मतलब क्या हुआ कि जब चौदह से बीस के बीच में अगर मार्केट है, वॉलेटिलिटी है, it means ये एक जोन ऐसा होता है जहाँ पर मार्केट में अनसर्टेनिटी होती है। मीन्स कैसे अनसर्टेनिटी कि क्या यहाँ से मार्केट ऊपर जाएगा या क्या यहाँ से मार्केट और नीचे गिरेगा। तो ऐसा एक जोन बन जाता है जहाँ पे थोड़ा सा डर भी होता है और थोड़ी सी लोगों को अपॉर्चुनिटी भी दिखती है, लेकिन क्लियर हमको डायरेक्शन नहीं मिलता है। भले ही हमको छोटा मोटा क्रैश देखने को मिलता है या छोटे मोटा पैनिक सिनेरियो देखने को मिलता है, बट हमको क्लियर क्रैश नहीं दिखता है और ना ही हमको क्लियर अपसाइड मूवमेंट डायरेक्शन दिखती है। बट हम एक बीच में एक वॉलेटाइल जोन में फंसे होते हैं। तो यहाँ पर आपको काफ़ी ज़्यादा वॉलेटिलिटी देखने को मिल जाती है। कभी एकदम से Selling आती है, कभी एकदम से Buying आती है, कभी एकदम से Selling आती है। तो इंट्राडे के अंदर ही आपको दोनों डायरेक्शन में ट्रेड करने की अपॉर्चुनिटी मिल जाती है। तो जो स्कैल्पर है उनके लिए तो बेस्ट एरिया है। मीन्स जब ना चौदह से बीस के बीच में आपके ऑप्शंस रहते हैं, स्कैल्पिंग करने के लिए काफ़ी सही रह जाता है। यहाँ पर आप स्कैल्पिंग कर सकते हैं। बट यहाँ पे एक चीज़ होती है, जब आप स्कैल्पिंग करने जा रहे हो तो थोड़ा सा आपको प्रीमियम्स हाई मिलते हैं, हाई प्रीमियम भी मिलते हैं। तो इसका मतलब ये होता है कि जब आपको प्रीमियम हाई मिल रहा है, प्रीमियम थोड़ा महंगा मिल रहा है, तो क्वांटिटी आपकी कम होनी चाहिए। वॉलेटिलिटी में आपको प्रीमियम्स हाई मिल रहे तो आपको कोई बीस का प्रीमियम कभी भी सौ भी जा सकता है, एक सौ पचास भी जा सकता है, लेकिन वहीं बीस से जीरो भी आ सकता है, क्योंकि इस तरीके की वॉलेटिलिटी अगर आपको दिखेगी तो यहाँ पर थीटा डीके भी लगेगा, लेकिन मोमेंटम भी आएंगे। तो क्वांटिटी जितनी कम रहेगी उतने अच्छे आप यहाँ पर ट्रेड्स पकड़ पाओगे, उतना अच्छा आप यहाँ पर प्रॉफिट बना पाओगे। वहीं जैसी आपने यहाँ पर क्वांटिटी ज़्यादा डाल दी वैसे ही आपका स्टॉप लॉस, स्टॉप लॉस क्या पूरा अकाउंट ही ब्लो हो जाएगा, क्योंकि एक दिन में आपको दो, दोनों तीन, दो साइड के नहीं, तीन चार डायरेक्शन के मूवमेंट देखने को मिल जाते हैं। मीन्स पहले ऊपर जाएगा फिर नीचे आएगा, फिर ऊपर जाएगा फिर नीचे आएगा, क्योंकि अनसर्टेनिटी है, वॉलेटिलिटी ज़्यादा होती है। अनस्टेबिलिटी मैंने बात किया था। फिर आता है प्रीमियम्स हाई रहते हैं, थोड़ा सा प्रीमियम हाई रहते हैं, तो VIX अगर चौदह बीस के बीच में है, थोड़ा सा प्रीमियम हाई, जैसे VIX थोड़ा सा कूल डाउन आएगा तो जो हाई प्रीमियम बहुत तेज़ी से गिरते भी हैं। तो यहाँ पे सेलर्स का जो है ना वो जोन काफ़ी अच्छा होता है, क्योंकि अगर आप देखो जब वॉलेटिलिटी है उसको पता है एक, एक रेंज में मार्केट वॉलेटाइल है, तो यहाँ के भी शॉर्ट करके बैठेगा, यहाँ के भी शॉर्ट करके बैठेगा, दोनों साइड के प्रीमियम खाएगा। ऑप्शन जो बायर है चाहे स्कैल्पर है, इस रेंज में चौदह से बीस की रेंज में सिर्फ कम क्वांटिटी से ट्रेड यहाँ पर पंचअप करना होता है और ज़्यादा देर होल्ड नहीं करना होता। ज़्यादा देर आपने होल्ड किया, आपको कम क्वांटिटी में ही अच्छे प्रीमियम्स के अंदर मूवमेंट देखने को मिल जाएगा। पाँच दस पंद्रह बीस पच्चीस तीस परसेंट का एक एक स्पाइक कैंडल दे देती है, लेकिन आप ज़्यादा देर होल्ड करोगे तो वही स्पाइक काफ़ी तेज़ी से नीचे भी आता है और वहाँ पर सेलर का पैसा बनाने का मौका होता है, क्योंकि सेलर दोनों साइड से शॉर्ट करके बैठा होता है, तो उसको दोनों साइड से पैसा बनाने की अपॉर्चुनिटी उसके लिए आती है, क्योंकि प्रीमियम से महंगे हैं, दोनों साइड के प्रीमियम वो खा रहे हैं। सपोज करो उसने पचास साठ का कोई प्रीमियम नीचे से शॉर्ट किया है, कोई ऊपर से शॉर्ट किया है, तो कुल मिला के एक्सपायरी में उसने दस बीस रुपये के आसपास एक्सपायर हो जाना है, जीरो के एक्सपायर हो जाना है, तो उसको दोनों साइड से यहाँ पर पैसा बनाने की अपॉर्चुनिटी मिल रही है। लेकिन अगर आप ऑप्शन बायर हो तो आपको क्वांटिटी कम और आपने सिर्फ मोमेंटम में यहाँ पे स्कैल्प करना है और कम टाइम में आपने निकल जाना है, आप यहाँ पर होल्ड नहीं कर सकते, ठीक है। गुड फॉर मोमेंटम स्कैल्पर्स। फिर उसके बाद आते हैं नॉट फॉर होल्डिंग ट्रेडर्स। जो ट्रेडर्स जो होते हैं, जो ट्रेड को होल्ड करके बैठे रहते हैं, वॉलेटिलिटी है। आप सोचोगे जब मार्केट इतना वॉलेटाइल है, आप कहाँ होल्ड करोगे और कहाँ बैठोगे, तो वो जो होल्ड करके बैठते हैं ऑप्शंस के अंदर, उनके लिए जो ये वाली रेंज है चौदह से बीस, बिल्कुल भी होल्ड ना करें। अगर आप थोड़ा सा रिस्क टेक करें तब भाई आप होल्ड कर सकते हो, वो भी कम क्वांटिटी में, वो भी जब आप ट्रेड को लंबा लेके जाना चाहते हो, ठीक है। अब हम बात करते हैं थर्ड रेंज। थर्ड रेंज तो ऐसी रेंज है जहां पे जो आपको बहुत रेयरली देखने को मिलती है, बीस से पच्चीस, बीस, बाईस, तेईस, चौबीस, पच्चीस की जो रेंज है, मीन्स आप उन्नीस से भी कह सकते हो उसको, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस, पच्चीस की जो रेंज है ये बहुत रेयरली देखने को मिलती है। इसका मतलब यहाँ पर मार्केट बियरिश हो चुका है। अभी यहाँ पर अपने मार्केट में पैनिक सिनेरियो बन चुका है, Selling प्रेशर है। अभी जैसे जब तक नौ से बारह का रेंज था तो हमारा बाय ऑन डिप वाली रैली चलती थी कि जब भी डिप आ रहा है Buying बननी है, एक बुलिश बुल रन दिखा रहा है। लेकिन जैसी रेंज हमारी विक्स की शिफ्ट हो गई है फ्रॉम ट्वेंटी टू ट्वेंटी फाइव की रेंज, अगर आपको मैं चार्ट पर लेकर चलूँ तो आप देखोगे जैसी यहाँ पर अपनी जो रेंज है ये शिफ्ट होती है कितना ट्वेंटी, ये जो ट्वेंटी का रेंज है इससे ऊपर जाता है तो यहाँ पर अपने को काफ़ी ज़्यादा मार्केट में वॉलेटिलिटी देखने को मिल जाती है। आप वापस से यहाँ पर देखोगे जैसे अपने ट्वेंटी से ट्वेंटी फाइव का रेंज है, बहुत वॉलेटाइल इस जगह पर मार्केट हो गया है। और ट्वेंटी फाइव के रेंज में तो कहीं पे भी क्रैश भी आया है, देखो एकदम से पूरा का पूरा मार्केट क्रैश हुआ है। यहाँ पर आपको क्रैश नहीं दिखेगा, यहाँ पर आपको विक्स का बढ़ना हुआ दिखेगा। ये देखो जो विक्स अपना गया हुआ है ये ऑलमोस्ट एटी थ्री गया है और ये आपको पता होगा कौन सा जोन है, मैंने वीकली टाइम फ्रेम में लगाया हुआ है। <clears throat> ये जो टाइम है ये अपना कोरोना का टाइम था जहाँ पर मार्केट बहुत भयंकर तरीके से क्रैश हुआ था, क्योंकि सडन लॉकडाउन लगा दिया था, मार्केट में अफरा तफरी मच गई थी, लोगों को लगा था कुछ नहीं बचेगा, तो जब कुछ नहीं बचेगा तो पैसा स्टॉक मार्केट में भाई लगा के क्यों छोड़े, तो वहाँ पे लोगों ने सभी ने वहाँ पे लगा दिया। लेकिन यहाँ पे एक और चीज़ होती है, जब आपको दिख रहा है, आपने एक चीज़ देखा होगा जितनी बार भी ऐसा विक्स आपका ऊपर नीचे चढ़ा हुआ है, इतने बड़े बड़े मूवमेंट्स आए हैं, तो विक्स कहाँ हुआ उसके बाद बहुत सडन तरीके से कूल ऑफ भी हुआ है। कूल ऑफ हुआ है, इट मीन्स क्या, अब जब आप देखोगे विक्स का जो इस तरीके का मोमेंटम आया है, विक्स इस तरीके से जब भी इतने बड़े बड़े मूवमेंट दिखाए हैं, दो हज़ार आठ का क्रैश के बाद आई थिंक इस टाइम पे ऐसा मूवमेंट अनसर्टेनिटी थी मार्केट में, फिर वापस से जब कूल ऑफ हुआ तो इसके बाद आपने देखा होगा जो अपना स्टॉक मार्केट है उसमें एक अच्छा खासा बुलरन देखने को मिला। जैसे ही विक्स इतना हाई चला और बीस के पच्चीस के ऊपर क्रॉस कर गया किसी भी रेंज में, उसके बाद एक काफ़ी अच्छा कूल डाउन आता है। इट मीन्स विक्स में कूल डाउन आया तो हमको क्या मिल रही है वहाँ पे, इन्वेस्टमेंट करने की अपॉर्चुनिटी मिल रही है। तो विक्स का रेंज जब बीस से पच्चीस या बीस से पच्चीस के ऊपर जाने लग जाता है तब वहाँ पर आप एस I Ps करना स्टार्ट कर सकते हो। ऐसा नहीं कि डायरेक्ट सारा पैसा आपने किसी स्टॉक में ठोक दिया, आप एस I Ps करना स्टार्ट करो। जैसे थोड़ा और नीचे मिलता है, अच्छा स्टॉक है, अच्छा फंडामेंटल्स है, ब्लू चिप स्टॉक है, आपको दिख रहा है कि उसका बिजनेस काफ़ी अच्छा है और आप मार्केट में उसके प्रोडक्ट्स देख रहे हो, कंज्यूम कर रहे हो, आपको दिख रहा है उसका फ्यूचर अच्छा है, लेकिन आपको एक करेक्शन मिल रहा है, आपको इन्वेस्टमेंट करने की अपॉर्चुनिटी मिल रही है, तो 20 से 25 की रेंज का जब भी विक्स मिलेगा आपको वहाँ पर एस I Ps करनी है और वहाँ पर आपको इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी काफ़ी अच्छी मिल जाती है। जिन लोगों ने कोरोना के इस क्रैश में किसी भी India की अच्छी कंपनी के स्टॉक बाय किए होंगे वो आज की डेट में माला माल होंगे, उन्होंने इस चीज़ को समझा होगा। लेकिन जो एक आम रिटेलर होता है उसको ये लगता है कि ये सब बेच बाच के निकल जाते हैं, अब तो मार्केट किसी का के मतलब मार्केट में कुछ नहीं होने वाला है। लेकिन जो स्मार्ट इन्वेस्टर होता है उसको वो हमेशा विक्स के इस इस जोन को हमेशा एक इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी समझता है, जैसी बीस विक्स बीस बाईस तेईस चौबीस पच्चीस चला जाता है। ठीक है, अब बात करते हैं यहाँ पर आपको ट्रेडिंग स्टाइल कौन सा अपनाना है। मैं कहूँगा इस इस टाइम पे कोई भी आपको ट्रेडिंग स्टाइल नहीं अपनाना चाहिए कि आप अगर आप ऑप्शन बायर हो, सेलर जो है थोड़ा सा रिस्क ले सकते हैं, क्योंकि अगर सेलर है तो उसको कहीं पे विक्स में स्टेबिलिटी दिखने लगी और कोई प्रीमियम आपको समझो 200 एट द मनी का 200 300 400 रुपए के आसपास प्रीमियम चल रहा है, तो उसके पास खाने के लिए मीन्स दो तीन दो से तीन सौ चार सौ पॉइंट है खाने के लिए, लेकिन वही लेगा यहाँ पे जो रिस्की है। आपको दिखता है मार्केट क्रैश कर रहा है तो वहाँ पर कोई भी बंदा रिस्क लेने की कैपेबिलिटी थोड़ा सा कम रखता है, वही एक्सपीरियंस ही ट्रेडर होगा जो वहाँ पर रिस्क लेगा। जो रिटेल ट्रेडर है तो वहाँ पे Buying काफ़ी ज़्यादा रिस्की हो सकती है, क्योंकि जिस तरीके से प्रीमियम्स आपको इतने महंगे महंगे मिलेंगे वहाँ पे, अगर आप देखोगे एट द मनी का प्रीमियम बैंक निफ्टी का हज़ार हज़ार दो दो हज़ार डेढ़ डेढ़ हज़ार बारह सौ पंद्रह सौ रुपये के का भी मिलने लग जाता है जब मार्केट क्रैश कर रहा होता है। तो इतने महंगे प्रीमियम्स को खरीदना अपने आप में काफ़ी बड़ा रिस्क हो जाता है, आपका काफ़ी बड़ा कैपिटल उसमें लगता है। जो वहाँ पर से रिस्क लेना चाहता है या जो हेज करने के लिए, बेसिकली ऑप्शंस को हमेशा हेज करने के लिए बनाया जाता है कि जैसी कोई स्टॉक आपने बाय किया हुआ है और वो मार्केट क्रैश कर रहा है, फॉल कर रहा है, आप उस स्टॉक को बेचना नहीं चाहते, आप उसके स्टॉक्स के डेरिवेटिव्स में काम कर सकते हैं या उस स्टॉक के पुट ऑप्शन खरीद के रख सकते हो। तो बेसिकली ऑप्शंस जो थे स्टॉक्स को आपके पोर्टफोलियो को हेज करने के लिए बनाए गए थे, लेकिन अभी अब ऑप्शन ट्रेडिंग एक अलग ही सेक्टर बन चुका है। तो यहाँ पे आप Buying तो आपके लिए बहुत ज़्यादा रिस्की है, आपको यहाँ पर Buying कम ही करनी चाहिए, बट जो रिस्की ट्रेडर है वो थोड़ा सा अपनी कुछ ऐसा कैपिटल जिसको वो रिस्क पे देना चाहते हैं, जिसको ये अपॉर्चुनिटी लग रही है कि यार यहाँ पर उसका पैसा डबल ट्रिपल बन सकता है, तो वो अपना छोटा मोटा अमाउंट रिस्क पर देके लगा सकता है, क्योंकि वो ओटीएम भी अगर वो लेके बाय करके छोड़ता है ऐसे मार्केट में, तो अगर वो ओटीएम के नीचे हज़ार पॉइंट मार्केट क्रैश कर गया, दो हज़ार पॉइंट क्रैश कर गया, तो जो उसने ओटीएम सौ रुपये पर खरीदा होगा वो हज़ार दो हज़ार भी जा सकता है। तो इस तरीके के स्मॉल रिस्क लेकर यहाँ पर काम किया जाता है, बट आप एक फुल टाइम ट्रेडर की तरह यहाँ पर बैठ के कभी भी काम नहीं कर सकते। ठीक है, तो इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी रहती है ट्रेडर्स के लिए, बहुत ज़्यादा रिस्की होता है। ठीक है, सेलर्स के लिए भी ये रिस्की जोन है, लेकिन जो सेलर है, जिसको दिख रहा है, जो एक्सपीरियंस सेलर है, वही यहाँ पर काम करता है। और यहाँ पर प्रीमियम्स जो है बहुत ज़्यादा हाई होते हैं और सिचुएशन जो होती है बहुत ज़्यादा पैनिक होती है। और मैंने आपको चार्ट पर दिखा दिया, ये panic situation, panic situation, panic situation. इस इस टाइम जोन में आप एक बार निफ्टी का चार्ट आप खुद खोलना, फिर आप जाके देखना आपको जब India VIX बारह से या पंद्रह से लेकर बीस तक जाता है तो किस तरीके से निफ्टी में आपको करेक्शन देखने को मिलता है। जैसे ही बीस के पार हो जाता है, अठारह उन्नीस बीस, उन्नीस बीस इक्कीस बाईस तेईस चला जाता है तो किस तरीके से आपको मार्केट में एक Selling प्रेशर देखने को मिलता है या बियर रन देखने को मिलता है। ठीक है, तो आपको क्लियरिटी काफ़ी ज़्यादा हो जाएगी। सो आई होप आपको आज की वीडियो से समझ में आया होगा कि किस तरीके से आपको कब ऑप्शन Buying करनी है, कब स्कैल्पिंग करनी है, कब होल्ड करके चलना है और कब आपका Selling जोन बनता है। बाकी अगर आप लोग ट्रेडिंग सीखना चाहते हैं तो भाई आप अपना स्टोर, मेरा जो स्टोर है वो विजिट कर सकते हैं, जो कि है Stock Burner डॉट इन, जहाँ पर आप मेरा जो पर्सनल स्ट्रेटजी है Big Bar Strategy पे आप काम कर सकते हैं, जो कि स्कैल्पिंग के लिए है। बेसिकली जो मैंने आपको रेंज बताया था कि नौ से लेकर बारह के रेंज में, पंद्रह सोलह अट्ठारह उन्नीस के रेंज में जब भी मार्केट रहता है तो वहाँ पे स्कैल्पिंग करने की काफ़ी ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ मिलती है। और अगर आप एक ऑप्शन आए तो, तो स्कैल्पिंग आपके लिए एक बहुत बेहतर ऑप्शन हो सकता है, छोटे छोटे पॉइंट्स कैप्चर करने का, छोटे छोटे प्रॉफिट्स बनाने का। तो उसके लिए आपको एक स्ट्रेटजी चाहिए होगा। तो अपने पास जो स्ट्रेटजी है वो Big Bar Strategy है, जिसका आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। बाकी अपना टेलीग्राम आप ज्वाइन कर सकते हो, जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट है। किसी भी टाइप की क्वालिटी एडवाइजरी यहाँ पे नहीं दी जाती है। अगर आपको कहीं पे भी मेरे नाम से कोई फ्रॉड ऐसे चैनल दिखते हैं तो भाई आप उसको सीधा रिपोर्ट कीजिए, क्योंकि अपन किसी भी टाइप की कोई भी सर्विसेज नहीं चलाते। फ्री ऑफ कॉस्ट है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, आप जुड़ जाइए। आपको लाइव मार्केट में जो भी अपने अपडेट्स होते हैं हमें यहाँ पर मिलते रहते हैं। सो आई होप आपको आज की वीडियो से विक्स का कॉन्सेप्ट क्लियर होगा और आपको समझ में आ गया होगा कि आपको किस मार्केट में किस तरीके से अपने ट्रेड्स करने हैं, कि ऑप्शन Buying करनी है, Selling करनी है, स्कैल्पिंग करनी है, चाहे इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी ढूंढनी है। तो आज का वीडियो यहीं पे एंड करते हैं। आई होप आपको वीडियो काफ़ी ज़्यादा पसंद आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, see you, जय हिंद।